कि कैसे हो एक यह मेरे पास फिलिप्स कंपनी का एलेडी वलप है फिलिप्स कंपनी का इसमें प्रॉल्म क्या है चलिए इसको सप्लाई देते हैं उसके बाद उल्डर में लगाते हैं तब भी मालूम पड़ेगा कुछ यह देखिए इसमें प्रॉल्म क्या है कि इसकी सप्लाई सबसे पहले स्प्लाई को टेस्ट करेंगे यह मल्łęू लए और इसको यसी साथ के 50 बऌल्टेट कर सेड़ के इसके के ऑटो के मैं को चक करते हैं किसकेube इस बॉलटेज बर रहे है यहां नहीं भर रहे है कि यहीद से देख नहीं रहाक प्लू कि इसके बोल्टेज को चेक कर रहा है तो यह देखिए दोस्तों कि हमारे हिसाब से इसके बोल्टेज नहीं बढ़ रहे हैं कि दिख दोस्तों बोल्टेज तो बन रहे हैं इसके अर्ड़ पुट सप्लाई आ रही है इसका मतलब क्या है और इसका मतलब इसमें ये डियोवी लाइड खराढ है इसकी एफिलीड खराब चली इसको टेस्ट करेकी देखिए त्लिंस के इसके सारे बलब को को आपस में तच करके देखार आपके जोन सा LED बलब खराब होगा, उसको टच करने से हमारी सारी LED जल जाएंगी, ये देखिए, दोस्टों, ये वाली LED खराब है, ये वाली, ये, तो आप चाहें तो इस LED को रीमूब करके, इस LED को इस से अटाल है, और आपको क्या करना है, इस पर थोड़ा पेश्ट लगाना है, और इसे आपस में शोल्ड कर देना, आरेन की मदस से, ये देखिए, बैसे आप चाहें, तो इसमें LED बलब भी लगा सकते हैं, लेकिन फिर भी हम तुमको दो तीन तरीके से इसको रिपेर करके दिखाएंगे, तो इस से देखिए, ये बलब जलने लगा, ओके, आप इसको अटाके, हम आपको एक ट्रिक और बताएंगे, इस से क्या होता, इसको LED बलब को सौर्ट तो कर देते हैं, लेकिन ये ज़्याद लिए हम बता रहे हैं, तो हलो दोस्तो ये देखिए, अब लेते हैं, दोस्तो ये आरजीवी LED बलब, तो आपको इसे सोल्ड करते हैं, इस जगे, ऐसे करें, मानस पर मानस प्लस पर प्लस सेट करता है, ठीक है, अब इसे टेस्ट करते हैं, दोस्त, ये देखिए दोस्तों, इस तरीगे से आपका बलब चलेगा कुछ दिन तक चलेगा यह LED बलब लगने से क्या होता है इसकी पॉवर बटन इसकी पॉवर अपसमें बटेगी नहीं बढ़िया चलेगा यह LED बलब तो हमारी जानकारी कैसे लगी वीडियो लाइक करना